रुडानियां की बात करें तो शो में रानो को मेजर हाथ अटेक आया है डॉक्टर ने कहा है कि ये किसी चीज़ का बहुत जादा स्ट्रेस ले रही थी इसी वज़े से ये सब हुआ है वालब आपको बताते चले कि शो में आप सभी देखने वाले हैं कि किस तरीके से रनविजे को अपनी गलती का हैसास होगा क्योंकि उसने रानों से कहा था कि 30 दिन का वक्त दे रहा हूँ इसमें सारी सच्चाई बता देना वालब आपको बताते चले कि यहां पर रनविजे का रो रोकर बुड़ा हाल है अर्मान उसे सहारा देता है इधर तीनों बच्चों को बचा लेती है आल्या और आस्मा मिलकर राजव ऐसा लगता है कि उसकी वज़ा से बच्चे की जान चली गई है वो अपने आपको मारने लगता है लेकिन यहां आस्मा उसे बचा लेती है तो वहीं दूसरी ओर रन्विजे और आल्या च्छत पर मिल रहे होते है दोनों जो है एक दूसरे से बात कर रहे हैं जहां आल्या पूछ रही है कि रन्विजे तुम कौन सी सच बतानी की बात कर रहे थे अभी दोनों यह गले मिल ही रहते तब तक आस्मा पहुंच जाती है और इन दोनों से कहते हैं कि तुम दोनों जो कर रहे हो न उससे पूरा परिवार बिगड़ जाएगा सब कुछ जो है इतना बिगड़ जाएगा कि मैं संभाल नहीं पाऊंगी अगर तुम दोनों को कुछ करना ही है कोई डिसीजन ही लेना है तो घर वालों से बात करो पहले घर वाले फैसला लेंगे उसके बाद ही तुम फैसला लोगे देखना दुछस भी यह होता है कि क्या होगा क्योंकि अब आलिया ने भी आस्मा से ये बात कही है कि वो गलती कर रही थी वो भटक रही थी लेकिन अब वो फैमिली से पहले बात करी कि तभी वो कोई डिसीजन लेगी